बच्चों, जिन बच्चों को नए सिलेबस के बारे में नहीं पता वो तुरंत Download कर लीजिए। मैं अभी दिखाऊंगा कहां से Download कर सकते हैं और नए सिलेबस के अकॉर्डिंग क्या-क्या टॉपिक अब एग्जामिनेशन में नहीं आएंगे, ये आपको छोड़ देना चाहिए। वैसे ही पढ़ना थोड़ा मुश्किल पड़ जाता है आपके लिए, समय कम बचा है, तो वहां पर इन Topics को स्किप कर दीजिए क्योंकि ये नहीं पूछे जाएंगे। तो बिना समय गवाए मैं आपको स्टार्ट करता हूं कि नया सिलेबस कहां से Download करना है और 2025 में क्या-क्या टॉपिक अब एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। अगर अरविंद सर की वीडियोस या हार्डवर्क आपको पसंद आता है तो Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए फटाफट दिखाता हूं कि वेबसाइट जहां से आप इसको Download करेंगे, फिर मैं आपको चैप्टर वाइज बताता चला जाऊंगा कि ये Topics जो कंफ्यूजन की स्थिति में आएंगे कि नहीं आएंगे। तो सबसे पहले Download कहां से करेंगे, तो आप आ जाइए इस सीबीएसई एकेडमिक्स की वेबसाइट पर। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, देखिए केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड CBSE की जो बात की जाती है, इंग्लिश में बोलेंगे तो central board of secondary education. यहां पर इस वेबसाइट पे आ जाइए आप सीबीएसई एकेडमिक्स पर, ये करिकुलम में आइए। इस करिकुलम में देखिए 2024-25 दिखाई पड़ रहा है, इसको क्लिक करिए आप। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इलेवन ट्वेल्थ क्लास में है तो सीनियर सेकेंडरी को क्लिक कर दीजिए और करने के बाद जो आपके इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं, मतलब पीसीएमबी टाइप वाले सब्जेक्ट्स, उनके लिए एकेडमिक इलेक्टिव्स में आइए और इसको मैं फिजिक्स की बात कर रहा हूं, ये फिजिक्स दिख रहा है। इस फिजिक्स को अगर फिजिक्स Download करना है तो क्लिक कर दीजिए और फिजिक्स का सिलेबस इस तरह खुल जाएगा। देखिए 2024-25 के लिए सिलेबस खुल गया। इस तरह से यहां से इसे Download कर सकते हैं। मैं तुरंत आपको एक्सप्लेन करता हूं कि क्या-क्या चीजें अब आपको इस सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं पढ़नी है। तुरंत Download कीजिए, आउट ऑफ सिलेबस पढ़ने से कोई आपका फायदा नहीं होने वाला। चलिए अभी मैं बात करता हूं चैप्टर नंबर 1 का, इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड्स में। इंपॉर्टेंट चीजें ध्यान से सुनते रहिएगा, पूरा वीडियो देखिए शुरू से अंत तक, सेव करके रख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, जिससे फालतू की चीजें पढ़ने से आप बच जाएं। तो पहले चैप्टर की बात करूं तो चार्जिंग बाय इंडक्शन अब आपसे नहीं पूछा जाएगा कि इंडक्शन से कैसे किसी बॉडी को चार्ज किया जाता है। Uniformly charge thin spherical shell outside and inside, ये कोर्स में है आपके। कई बच्चे कह रहे हैं नहीं है, ये है कोर्स में, ध्यान दीजिएगा। चार्ज थिन स्फेरिकल शेल की बात कर रहे हैं, शेल का मतलब होता है अंदर से खोखला टाइप का, और जो सॉलिड स्फीयर है वो कोर्स में नहीं है चैप्टर 1 में। उसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा वो सॉलिड स्फीयर आपके कोर्स में नहीं है, इसको स्किप कर दीजिएगा। तो फटाफट नोट कर लीजिए, वीडियो सेव कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, उनका भी भला हो। चैप्टर नंबर 2 की बात करते हैं, पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस बेटा। तो यहां पर देखें आप, वैन डे ग्राफ जनरेटर ये आउट ऑफ सिलेबस है, इसको बिल्कुल नहीं पढ़ना है। एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर, इसका डेरिवेशन कोर्स में नहीं है, जिसमें हाफ सीवी स्क्वायर का फॉर्मूला पढ़ते हो ना कि कैपेसिटर में जो एनर्जी स्टोर्ड होते हो, ये फॉर्मूला कोर्स में है, आपका न्यूमेरिकल भी पूछा जाएगा, इसका डेरिवेशन नहीं करना कि ये कहां से निकला है, इसको छोड़ देना है आपको, ठीक है, न्यूमेरिकल आएंगे। लेकिन अगली बात, बाकी डेरिवेशन कोर्स में है, यानी अगर आपसे पूछा जाए कि कैपेसिटेंस निकालिए पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का, तो वो कोर्स में है, और विथ डायलेक्ट्रिक और विदाउट डायलेक्ट्रिक भी कोर्स में है, पार्शियल फील्ड डायलेक्ट्रिक भी कोर्स में है, कि अगर फुली फील्ड डायलेक्ट्रिक नहीं है, पार्शियली फील्ड है, तो भी उसका डेरिवेशन कोर्स में है, तो इसको भी तैयार कर लीजिएगा। कोई और किसी प्रकार का डाउट आए, ये है वो नहीं है, कैसे है, आप कमेंट करिएगा, मैं उसका जवाब दूंगा, या मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। आपकी फीडबैक पे ही वीडियो बनाता हूं जिससे आपका बेनिफिट हो सके, ज्यादा बच्चे उससे बेनिफिट ले सकें। तो कमेंट करिएगा क्या कंफ्यूजन हो गया आपको या किस दिशा में लफड़ा हो रहा है। <laughs> लफड़ा हो रहा है। <laughs> अगली बात करता हूं चैप्टर नंबर तीन, करंट इलेक्ट्रिसिटी के बेटा। तो यहां देखिए क्या क्या चीजें आपको समझनी है। कॉम्बिनेशन ऑफ रजिस्टर कोर्स में नहीं है, लेकिन यहां पर एक, एक, एक ट्विस्ट है, क्योंकि सवाल के अंदर जब कोई कैपेसिटी, जब कोई रजिस्टर ऐसे लग जाएगा तो ये वो मान के चलते हैं कि ये फॉर्मूला सीरीज वाला आपको आता है जो क्लास टेंथ में आप पढ़े पढ़े हुए हैं, या पैरेलल में लग जाएगा। तो ये डायरेक्टली तो कोर्स में नहीं, झामियां नहीं बना देंगे, बहुत सारे कैपेसिटर सीरीज पैरेलल में लगा दें, लेकिन आपका वो नॉलेज रहे कोर्स में टेंथ का, यानी सीरीज और पैरेलल का फॉर्मूला आपके ध्यान रहना चाहिए। मीटर ब्रिज अब नहीं पूछा जाएगा, ना कोई सवाल ना कोई डेरिवेशन, पूरा आउट ऑफ सिलेबस हो चुका है। पोटेंशियोमीटर आपसे नहीं पूछा जाएगा, हट चुका है। और व्हीटस्टोन ब्रिज पूरी तरह कोर्स में है और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जामिनेशन के लिए। ये एप्लीकेशन ऑफ चार्ज किरचॉफ लॉ पे बेसिस पर बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज होता है, जिसमें P upon Q equal to R upon S की बातचीत आप करते हैं। अगले चैप्टर की मैं बात करता हूं मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म। तेजी से बोल रहा हूं क्योंकि कम समय में ये चीजें बताना चाहता हूं, फालतू का बीस मिनट का वीडियो ना बन जाए। तो मूविंग चार्ज मैग्नेटिज्म के अंदर motion in motion combined electric field and magnetic field में नहीं है। जो आपका वेलोसिटी सिलेक्टर होता था वो कोर्स में नहीं है, लेकिन चार्ज का मोशन मैग्नेटिक फील्ड में है। Combined magnetic, combined electric magnetic field दोनों जहां प्रेजेंट होते हैं वो वाला टॉपिक हट गया, यानी वेलोसिटी सिलेक्टर हट चुका है। दूसरी बात करें, साइक्लोट्रॉन पूरी तरह हट चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हुआ करता था, लेकिन अब आपसे नहीं पूछा जाएगा। सोलेनॉइड का डेरिवेशन कोर्स में नहीं है, फॉर्मूला कोर्स में है, ध्यान रखिएगा। आप जानते हैं ना सोलाइड, सोलेनॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होता है B is equal to mu naught N I, पता है ये एन क्या होता है? कई बच्चे के लिए टोटल नंबर टर्न्स होता है क्या, क्या होता है बताइए कमेंट सेक्शन में, एन क्या है? <laughs> खैर एनीवे, तो ये आपका बी सोलेनॉइड के अंदर कैसे निकला ये नहीं पढ़ना है आपको, लेकिन फॉर्मूला आना चाहिए। टोरॉइड, टॉराइड आपके पूरी तरह हट चुका है, कोर्स के अंदर नहीं है, कट्टन का निशान लगा दिया है मैंने। अगली बात करता हूं चैप्टर नंबर फाइव मैग्नेटिज्म मैटर। इसके अंदर बात करें तो अर्थ मैग्नेटिक फील्ड पूरी तरह हटा हुआ है, छोड़ दीजिए, कुछ नहीं पूछा जाएगा वहां से। अगली बात हिस्टेरेसिस भी आता था पहले, अब वो नहीं पूछा जाएगा, वो कर्व होता था, बताने से कोई फायदा नहीं क्योंकि आप पढ़िएगा नहीं उसको। अगली बात करते हैं परमानेंट इलेक्ट्रोमैग्नेट भी आउट ऑफ कोर्स हो गए हैं, इसको भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं। तो चैप्टर फाइव से ये Topics हटा दिए गए हैं, आपको कोई क्वेश्चन यहां से नहीं मिलेगा। इसके अलावा बात करें तो बार मैग्नेट, बार मैग्नेट जो होता है उसका मैग्नेटिक फील्ड एक्सियल पोजीशन पर, इक्वेटोरियल पोजीशन पर पूछा जाएगा, लेकिन उसका डेरिवेशन कोर्स में नहीं है। ये जो बार मैग्नेट होता है, नॉर्थ साउथ बना दीजिए, इसका इक्वेटोरियल पॉइंट पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा ये आपसे पूछा जाएगा, लेकिन इसका डेरिवेशन कोर्स में नहीं, केवल फॉर्मूला पढ़ लेना है। एक्सियल एंड इक्वेटोरियल पॉइंट पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होता है बार मैग्नेट के लिए, डेरिवेशन नहीं है, फॉर्मूला है, न्यूमेरिकल आएंगे। आगे की बातचीत करते हैं, टॉर्क एंड बार मैग्नेट का फॉर्मूला है, न्यूमेरिकल आएंगे, लेकिन डेरिवेशन कोर्स में नहीं है। Bar magnet uniform magnetic field में तो कितना टॉर्क झेलेगा या खाएगा। चैप्टर नंबर 6 की बात करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, तो इलेक्ट्रिक एनर्जी कंजर्वेशन इसके अंदर कोर्स में अब नहीं है। एडी करंट्स कोर्स से बाहर है। चैप्टर नंबर 6 की बात कर रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की। मोशनल ईएमएफ कोर्स में है, ये लिखा नहीं होता, कई बच्चे पूरे आउट ऑफ कोर्स है, बिल्कुल आउट ऑफ कोर्स नहीं है। एक मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अगर कोई रॉड आप मूव करेंगे तो उसके अंदर ईएमएफ जनरेट हो जाएगा, वो कोर्स में है। चैप्टर 7 की बात करते हैं तो रेजोनेंस कोर्स में है, कई बच्चों का कहना था नहीं है, बिल्कुल कोर्स में है, पढ़ के जाइएगा। वॉटलेस करंट कोर्स में है। तीसरी बात करते हैं पावर फैक्टर क्या होता है, आपको पता होना चाहिए। पावर फैक्टर की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है बताइए कमेंट में, और मिनिमम वैल्यू। कई बच्चे गलती कर देंगे, मैक्सिमम वैल्यू सही बता देंगे, मिनिमम गलत बता देंगे। तो पावर फैक्टर की मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू क्या होती है जल्दी से बताना मुझे। एसी जनरेटर कोर्स में है, आउट ऑफ सिलेबस में नहीं है। एलसी ऑसिलेशंस अब हट चुके हैं, एल यानी इंडक्टर और कैपेसिटर को अगर पैरेलल में लगा देंगे तो नहीं आएंगे। और पैरेलल सीरीज एलसीआर सर्किट आप में एक बच्चा पूछ रहा था, तो सीरीज एलसीआर आपके कोर्स में है, पैरेलल वाले नहीं है। पैरेलल एलसीआर ये सब कोर्स में नहीं है आपका, ओनली सीरीज है, ठीक है, समझ गए होंगे। चैप्टर नंबर 8 की बात करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट करंट कोर्स में है, इसमें न्यूमेरिकल भी बनने के पूरे चांस है। ट्रांसवर्स वेव नेचर ये भी कोर्स में है, क्वालिटेटिव एनालिसिस है, इसका डेरिवेशन नहीं आएगा, पहले आया करता था उसमें क्यूब व्यू बनाते थे, वो अब नहीं पूछा जाएगा। सिंपल आपसे पूछा जाएगा ऐसा क्यों होता है, तो आप कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर्स और magnetic field vectors propagation of the wave के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ऑसिलेट करते हैं, दैट इज द रीजन कि ट्रांसवर्स वेव क्यों कही जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को। लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। <laughs> अगली बात करते हैं रे ऑप्टिक्स के लिए, तो रे ऑप्टिक्स की बात कर लेते हैं। टीआईआर ऑप्टिकल फाइबर कोर्स में है, बाकी जो और एप्लीकेशन होते थे उनको उन्होंने किनारे लगा दिया है। Combination of lenses in contact है, दूर दूर लेंसेज जब होंगे तो वो डायरेक्ट कॉम्बिनेशन में नहीं है, कॉन्टैक्ट वाले कॉम्बिनेशन में है। रिफ्रैक्शन थ्रू ए प्रिज्म आपके सिलेबस में है। डिस्पर्जन आप हटा दिया गया है, एक प्रिज्म के ऊपर लाइट डालो सात कलर में डिवाइड हो जाती थी, वो चीज नहीं पूछी जाएगी आपसे। उसके बाद ह्यूमन आई अब कोर्स में नहीं है, पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। नेचुरल फिनोमिना, रेनबो रेनबो कैसे बनता है, लाल क्यों दिखता है, सूरज डूबते हुए उगते वक्त, ये सब नहीं पूछा जाएगा आप, ठीक है।
वेव ऑप्टिक्स की बात की जाती है, इंपॉर्टेंट है, फ्रिंज विड्थ का डेरिवेशन कोर्स में नहीं है, फॉर्मूला है, न्यूमेरिकल आएंगे, लेकिन इसको डेराइव कैसे किया जाता है ये आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। डिफ्रैक्शन पूरी तरह कोर्स में है, पकड़ पढ़ के जाना, छोड़ मत देना, कई बच्चे कहते हैं नहीं है कोर्स में। रिजॉल्विंग पावर आप कोर्स में नहीं है, इसको छोड़ देना बेटा। वैलिडिटी ऑफ रे ऑप्टिक्स, कहां तक रे ऑप्टिक्स मानी जाती है, उसके बाद वेव मानी जाती है, ये भी कोर्स में नहीं है, तो इसको भी आप छोड़ दीजिएगा। पोलराइजेशन पूरी तरह हट गया है, वो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं पूछा जाएगा, कॉम्पिटेटिव के कोर्स में है, बोर्ड की बात कर रहा हूं, बोर्ड में नहीं पूछा जाएगा। अब अगली बात मैं करता हूं चैप्टर नंबर 11 ड्यूअल नेचर की बात करता हूं। तो ड्यूअल नेचर में डेविडसन जर्मर एक्सपेरिमेंट अब नहीं पूछा जाएगा, उससे कोई चीज आपसे नहीं पूछी जाएगी। वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन पहले आया करती थी, अब कुछ भी नहीं आने वाला इससे। मैटर वेव, डिब्रॉय वेव्स पूरी तरह कोर्स में है, इससे एक सवाल आएगा, ये पक्का मान के चलिए 100% पक्का है, कुछ ना कुछ पूछेंगे इससे मैटर वेव से। अगली बात करता हूं चैप्टर नंबर 12 एटम्स की। तो एटम के अंदर हाइड्रोजन लाइन स्पेक्ट्रा की बात कर लीजिए तो क्वालिटेटिव ट्रीटमेंट है, फॉर्मूले का डेरिवेशन नहीं पढ़ना, लेकिन सेफर साइड आप इसको फॉर्मूले वगैरह याद कर लीजिएगा, न्यूमेरिकल आ सकते हैं, इसका डेरिवेशन कोर्स में नहीं है। अगली बात करते हैं radius velocity energy of electron in nth orbit, ये पूरी तरह कोर्स में है, इसके डेरिवेशन भी खूब पूछे जाते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आगे बात करता हूं चैप्टर नंबर 13 की न्यूक्लियाई में। तो न्यूक्लियर फोर्स पूरी तरह कोर्स में, सब कुछ पढ़ के जाइएगा इसका। और न्यूक्लियर रिएक्टर आप कोर्स में नहीं है, ये कैसे पावर जनरेशन करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर से, ये आप नहीं पूछा जाएगा। रेडियो एक्टिविटी छुट्टी हो चुकी है, कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, कट्टम का निशान लगाए नहीं आएगा। रेडियो एक्टिविटी कई बच्चे कंफ्यूज है, आएगा। फिशन फ्यूजन बिल्कुल कोर्स में है, अक्सर सवाल पूछे जाते हैं, दो तीन इक्वेशंस है, रट्टा मान लीजिए, आराम से समझ में आ जाएगी। चैप्टर नंबर सात चौदह की बात करते हैं सेमीकंडक्टर्स। इसके अंदर स्पेशल पर्पस डायोड या जीनर डायोड कोर्स में नहीं है, केवल आपका जो diode as a rectifier course में रह गया है, हाफ वेव फुल वेव दोनों पढ़ लेना। इसके अलावा जो हुआ करता था फोटो डायोड ये सब वगैरह सब हटा दिया गया है, आपको केवल एज ए रेक्टिफायर पढ़ना है और जीनर डायोड नहीं पढ़ना है। ट्रांजिस्टर पूरी तरह आउट ऑफ कोर्स है, नहीं पूछे जाएंगे। लॉजिक गेट्स पूरी तरह आउट ऑफ कोर्स है, आपसे नहीं पूछे जाएंगे। और आपके लिए एक कदम और, पहले किताब में छपा करता था कम्युनिकेशन सिस्टम, वो भी पूरी तरह आउट है। कई बच्चे पूछते हैं उसका क्या करें, तो भैया वो निकल चुका है, पहले ही निकल चुका है, नए सिलेबस की बात ही नहीं है, तो वो हट चुका है। पूरी बात मैंने आपको यहां पर बता दी। जो बच्चे पढ़ाई में थोड़ी डिफिकल्टी महसूस करते हैं वो द्रोणा 2.0 से मेरे साथ जुड़ सकते हैं। इसके अंदर मैं आपके लिए लेता हूं लाइव क्लासेस, सारे डाउट हो जाएंगे आपके क्लियर। साथ में NCERT all exercise video solution, NCERT सारे एग्जाम्पल्स के वीडियो सोल्यूशन, 10 साल के PYQ की वीडियो सोल्यूशन और chapter wise worksheet fully solve आपको मिल जाती है। यानी इसके अंदर आपको सब कुछ मिल जाता है जो आपको 97% दिलवा सकता है। अच्छी किस्मत रही, थोड़ा जम के पढ़े तो 100 में 100 भी आ सकते हैं। तो जो बच्चे द्रोणा ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में इसका एक बाइफर्केशन, एक कोर्स और है छोटा इससे, वो है ट्वेल्थ संपूर्ण। ट्वेल्थ संपूर्ण में जब आप क्वेश्चन लगाने बैठते हैं तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस इस चीज की होती है कि एनसीईआरटी एक्सरसाइज, एनसीईआरटी एग्जाम्पल्स और 10 साल के PYQ लगाए जाएं। उनका ये एक वीडियो कोर्स है।
इसके अंदर 10 साल के PYQs मिल जाते हैं, वीडियो सॉल्यूशंस सब मैंने आसान भाषा में रिकॉर्ड किए हैं, एनसीईआरटी एक्सरसाइज, एनसीईआरटी एग्जांपल भी मिल जाता है सारे। इसके अंदर 771 वीडियोस आपको मिलेंगे, यानी 771 क्वेश्चंस, हर क्वेश्चन का एक वीडियो मिलेगा जो मैंने सरल भाषा में रिकॉर्ड किया है। तो आप ट्वेल्थ संपूर्ण ले सकते हैं और इसमें, इस कोर्स में तो ये तो मिलेगा ही, इसमें सब है। तो आप ये ले लीजिए या ये, जो आपको सुटेबल लगता है ले सकते हैं। लेने के लिए जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं उनके लिए बिग ऑफर चल रहा है, फायदा मिलेगा। इसको लेने के बाद कुछ लेने की जरूरत नहीं है। तो आप Arvind Academy app को कर लीजिए Download, store section में जाइए, वहां पर द्रोणा भी मिलेगा, ट्वेल्थ संपूर्ण भी मिलेगा, जो आपके लिए सुटेबल है लेकर पढ़ाई को नेक्स्ट लेवल पर ले जाइए। बिल्कुल देर मत कीजिए, 3 महीने का वक्त बचा है, जो बेस्ट कर सकते हैं करिए और अपने भविष्य को सुंदर बनाइए। Thank you very much. अगर ये वीडियो आपके लिए फ्रूटफुल है, अरविंद सर की मेहनत आपके लिए अच्छी लगती है कि आपको सपोर्ट मिलता है, तो Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you very much. मुझे आपके कमेंट का वेट रहेगा, आपका एक भी पॉजिटिव कमेंट मेरे लिए मोटिवेशन देता है और अच्छी वीडियो बनाने के लिए मैं आपके लिए लेके आऊंगा। Thank you, good luck to you, bye bye बेटा।